So in this video we gonna discuss about hernia. तो हर्निया के बारे में हम पहले डेफिनेशन से स्टार्ट करेंगे। तो इसमें लिखा है अ प्रोट्रूशन, प्रोट्रूशन मतलब उभर उभरा हुआ हिस्सा या किसी कोई भी चीज़ उभर, मतलब प्रोट्रूशन रेफर होता है उभरी हुई चीज़ के लिए, ठीक है। A protrusion of visceral organ through a weakened area in the wall of abdominal cavity in which it is normally contained is termed as hernia. हमारी जो एब्डोमिनल कैविटी में जो वीकेंड एरिया होता है, मतलब एब्डोमिनल वॉल है ना हमारी कैविटी में, जो एब्डोमिनल वॉल है वहाँ पे अगर कोई वीक एरिया है, ठीक है, वहाँ पे से कोई ऑर्गन अगर बाहर के लिए निकला है, प्रोट्रूशन हो रखा है उसका, मतलब बाहर के लिए उभरा हुआ है, वो ऑर्गन वॉल से अलग ही उभर रखा है, बाहर के लिए निकल रखा है, तो उस चीज़ को हर्निया कहते हैं। तो हर्निया होते हैं वो पांच टाइप के होते हैं। फर्स्ट है डायफ्राग्रामेटिक हर्निया। तो जो डायफ्राग्रामेटिक हर्निया होता है इसमें क्या होता है, जो हमारा लार्ज मसल है जो चेस्ट कैविटी को एब्डोमिनल कैविटी से सेपरेट कर रही है उसको कहते हैं डायफ्राग्राम। तो जब डायफ्राग्राम में होल हो जाता है तो जो एब्डोमिनल ऑर्गन्स हैं वो चेस्ट कैविटी में चल जाते हैं, तो उस चीज़ को कहते हैं डायफ्राग्रामेटिक हर्निया। फिर है इंगुइनल हर्निया। इंगुइनल हर्निया में क्या होता है, जो सॉफ्ट टिश्यूज़ है ना वो मतलब बाहर के लिए बल्ज आउट हो जाते हैं, तो जो कि मतलब पेशेंट तो नहीं सीख कर, मतलब उसको तो नहीं दिख पाता, पर एग्जामिनेशन के टाइम पे वो दिख जाता है, ठीक है। वैसे हर्निया दिख जाता है नेकेड आई से भी, बट कुछ कुछ हर्निया ऐसे स्पेसिफिक होते हैं जो ईजिली मतलब डिटेक्ट नहीं कर पाता है पेशेंट। तो इंगुइनल हर्निया वो वाला होता है जो सॉफ्ट टिश्यू बल्ज आउट होता है। फिर है अम्बिलिकल हर्निया। अम्बिलिकल हर्निया में क्या होता है, जो इंटेस्टाइन है वो जो हमारा बेली बटन है वहाँ पे से बाहर के आई होती है, ठीक है, उस एरिया में से जब बाहर आती है तो उसको कहते हैं अम्बिलिकल हर्निया। फिर है इंसिजनल हर्निया और सर्जिकल हर्निया। जब हमारी बॉडी में किसी जगह में मतलब एब्डोमिनल कैविटी में कोई कट लगा हो तो वो एरिया मतलब या फिर वहाँ पे सर्जरी हुई हो तो वो एरिया थोड़ा वीक हो जाता है, तो उस उस मतलब वहाँ पे भी चांसेस होते हैं कि जो ऑर्गन्स हैं वहाँ पे से बल्ज आउट हो सके, तो उसको कहते हैं इंसिजनल हर्निया। फिर लास्ट है स्ट्रैंगुलेटेड हर्निया। स्ट्रैंगुलेटेड हर्निया वाला हर्निया होता है जहाँ पे क्या बोलते हैं ब्लड सप्लाई हो जा, जो होता है वो कट ऑफ हो जाता है, तो उस चीज़ को कहते हैं स्ट्रैंगुलेटेड हर्निया। वहाँ पे ब्लड की जो सप्लाई है वो बंद हो जाती है, तो ये थोड़ा रिस्क वाला हर्निया होता है, इसको ट्रीट करना भी सबसे ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड होता है। तो यहाँ पे हो गए हैं हर्निया के टाइप्स ख़त्म। अब हम देखेंगे इसके causes. So the first cause is weakness of abdominal wall. जो एब्डोमिनल वॉल होती है वो वीक हो जाती है, इतनी वीक हो जाती है कि वहाँ पर कोई भी ऑर्गन उसको धक्का मार के बाहर आ जाए, मतलब बाहर आ जाए इतना ऐसा नहीं कि मतलब ऑर्गन ही बाहर आ जाएगा, मतलब ऊपर से स्किन रहती है बट वो बल्ज आउट हो जाता है, तो उस ये कारण हो सकता है और हर्निया का। सेकंड है ओबेसिटी, जिनको मोटापा ज़्यादा रहता है उनका भी कारण होता है हर्निया का। अगर एब्डोमिनल इंट्रा एब्डोमिनल प्रेशर ज़्यादा है, ठीक है, तो भी चांसेस है कि हर्निया होगा, क्योंकि ऑर्गन्स जो है वो मतलब प्रेशर ज़्यादा लगा रहे हैं। फिर नेक्स्ट है क्रॉनिक कॉन्स्टिपेशन, अगर कब्ज़ की बीमारी जो है वो क्रॉनिक है तो भी हर्निया होने के चांसेस होते हैं। अब हम देखेंगे sign and symptoms.
तो जो पहला साइन और सिम्टम में पहला पॉइंट है वो है सीवियर एब्डोमिनल पेन। ऑब्वियसली अगर हर्निया हो रहा है तो एब्डोमिनल में पेन भी होगा, क्योंकि इंट्रा जो इंट्रा एब्डोमिनल प्रेशर है वो ज़्यादा होगा, वो बाहर के लिए आ रहा होगा ऑर्गन धक्का मार के, तो पेन तो होगा एब्डोमेन में। बावल ऑब्स्ट्रक्शन होगा, ऑब्वियसली कॉन्स्टिपेशन है तो बावल ऑब्स्ट्रक्शन तो हो गई। वॉमिटिंग होने का मतलब वॉमिटिंग, नोजिया वॉमिटिंग भी एक पॉइंट है। और क्रैम्पिंग, पेट में जो है वो मरोड़े उठेंगी, ठीक है। एब्डोमिनल डिस्टेंशन होगा, डिस्कम्फर्ट होगा, feeling of mass on palpation, मतलब जब पेल्पेशन करेंगे तो वहाँ पे कुछ मतलब मास, मतलब एक साइड से टेंडरनेस फील होगी वहाँ पे, ठीक है। तो ये साइन एंड सिम्टम्स हो गए। यहाँ पे होती है हमारी वीडियो एंड। तो इसका जो सेकंड पार्ट है हम उसमें डिस्कस करेंगे प्री ऑपरेटिव नर्सिंग केयर और पोस्ट ऑपरेटिव नर्सिंग केयर, मतलब सर्जरी के पहले और सर्जरी के बाद वाली नर्सिंग केयर जो हम पेशेंट को दे सकते हैं, तो हम वो डिस्कस करेंगे सेकंड पार्ट में। आई होप आपको ये वीडियो हेल्पफुल रही होगी। If you like this video give a big thumbs up and subscribe to my channel.